बिल्वाडा के नस्दीक नगटित जिले शाहपुरा से जिले का दर्जा छीनने की खबरों के बीच कॉंग्रिस के राष्टे सचीवत था जहाचपूर के पूर्व M.A.L. धीरज गूजर ने बड़ा वयां गिया है गूजर ने कहा कि टाइगर अभी जिन्दा है बीजेपी सरकार ने अगर सपने में भी शाहपूरा जिले की वेधानिक माननेता निरस्त करने के बारे में सोचा तो व्यापक जन आंदुलन किया जाएगा गहलोत राज में भिलवारा से अलग होकर नया जिलाब बने शाहपूरा के बारे में इन दिनों कयास लगाये जा रहे हैं कि जल्द ही शाहपूरा जिले का दरजा छीन सकता है इन अफवाहों के बीच कॉंग्रेस रास्टे सचीव धीरज गूजर ने कहा कि यदि भजनलाज सरकार शाहपूरा से जिले का दरजा छीनती है तो कॉंग्रेस पार्टी एवं जनता इसका पुर्जोर तरीके से विरोध करेगी गूजर ने कहा कि बारहट परिवार की ये कर्म और जन्म भूमी अपने साथ हुए अन्याय का माकुल जवाब देने में सक्षम है इतिहास गवा है कि शाहपूरा की धर्ती पर बड़े जन आंदोलन हुए है गूजर ने कहा कि शाहपूरा की जनता ऐसा उगर प्रदर्शन आंदोलन भहिशकार बाजार बंद चक्का जाम करेगी जिससे आज तक किसी ने नहीं देखा होगा हाल ही में शाहपूरा विधायक लाला राम बैरवा ने भी जिले को यथावत रखने के लेकर मुख्यमंत्री वेविधान सबाद देख से मुलाकात की है अब यह देखना दिल्चस्प होगा कि किसी जमाने में शाहपूरा बचाओ समीति के करता धरता रहने वाले मुझूदा एमेले साहब अपने जिले की लाच कैसे बचा पाते हैं शाहपूरा से विकास जोशीग रिपोर्ट विगर समय जब राजस्तान में नए जिलों का गठन हुआ तब केसरी सिंग जी बारट की पवित्र भूमी को असोग गलोजी ने नए जिले की सोगात सापूरा के रूप में दी थी आज खबरें आ रही है इस तरह की कि बारचे अंता पार्टी समिक्षा के नाम पर सापूरा जिले को वापस छिनना चाहती है यह सापूरा की जो सोगात हमारे सो मिली थी एक केसरी सिंग जी बारट की पवित्र भूमी जो बरसो पुराणी लोगों की मांग थी जब तक मैं जिनना हूँ इस जिले से जिले का एक्स्टेटस छिनने नहीं देंगे चाहे हमें सड़कों पर उतरना पड़े हमें आंजोलन करना पड़े लड़े लड़नी पड़े लेकिन सापूरा जहाजपूर की जनता को जो जिले की यह सोगात मिली है उसको हम लोग इस जिले के विकास के कारे करवाए जाए और राजनितिक मांसेक्ता से उपर उठकर सबका विकास करने के लिए इस सापूरा जहाजपूर जिले को और तागत दी जाए मैं इसा काम करूँगा